हरिओम। आप लोगों को MAYA GRAPHICS में स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को पर्सपेक्टिव डिज़ाइनिंग के बारे में बताने जा रहा हूँ। पर्सपेक्टिव डिज़ाइनिंग में बहुत सारे वैसे लोगोस भी आप कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए जो बैकग्राउंड में यूज़ करते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। टेक्स्ट डिफ्रेंशिएट करने के लिए इसको हम यूज़ करते हैं। एक स्ट्रिप लेता हूँ इधर, स्ट्रिप लेके इस स्ट्रिप को क्या है और एक एक ऐसे अंदर की तरफ लेके इसको राइट क्लिक करो, एक डुप्लीकेट रख लेता हूँ। इसको क्लिक करके ऐसे इधर रोटेशन का आता है, थोड़ा इंटरवल के बाद क्लिक करना है। सो इधर आके ऐसे थोड़ा डिस्टेंस ये कर लेता हूँ, स्क्यू कर लेता हूँ। स्क्यू करने के बाद जो अभी डुप्लीकेट रखा हुआ है इस पॉइंट को पकड़ना है, ऐसे कॉर्नर का पॉइंट पकड़ के इधर ला के ऐसे छोड़ना है। इधर नोड पे आना चाहिए, वो नोड पे आने के बाद छोड़ देना है। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, ये जो बड़ा स्ट्रिप है उसको छोड़ के बाकी दोनों सिलेक्ट करके इसको फिर से इस पॉइंट से इधर लाके इस पॉइंट पे राइट क्लिक करता हूँ। और एक एक कर लो आप ऐसे, जितने आपको चाहिए उतने आप कर सकते हैं। लास्ट उनको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इधर। बड़ा करने के बाद अभी सबको सिलेक्ट करके एक कलर दे देना। अभी जो बीच में बीच में जो भी स्क्यू हुआ है उस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके ब्लैक कलर देता हूँ। ब्लैक कलर देके इसको पेज डाउन बोलना है, शिफ्ट पेज डाउन। जैसे अभी एक घूमे जैसा, ऐसे घूमे जैसा लग रहा है, सो इसको थोड़ा बाहर लेता हूँ ऐसे, नहीं तो इधर ही रखो। सो अभी इसको कन्वर्ट टू कर्व करता हूँ। इसमें कुछ आपको शेप चेंजेस करना है। अभी समझो कौन सा भी एक बॉक्स है, इसमें कुछ शेप चेंज करना है तो हमको क्या करना है, shape tool लेना है। ये क्या है, shape tool है। इस shape tool से मैं इधर ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ तो कर्व हो रहा है, अभी बाहर नहीं आ रहा है। अगर आपको इसमें से ऐसे बाहर लेना है तो आपको क्या करना है, ऐसे ड्रैग करेंगे तो ये नहीं आ रहा है, बाहर नहीं आ रहा है। बाहर लाने के लिए आपको क्या करना है, अरेंज में जाके कन्वर्ट टू कर्व करो, कन्वर्ट टू कर्व करो, नहीं तो आप क्या है कंट्रोल क्यू भी कर सकते हैं। कंट्रोल क्यू किया, अभी इसको क्या है ऐसे आप चेंजेस कर सकते हैं। जैसे अभी आपको चाहे तो इधर डबल क्लिक करके ऐसे पॉइंट भी बना सकते हैं आप, जैसे आपको चाहिए वैसे कर सकते हैं। अभी के लिए मैं इसको निकाल देता हूँ। सो अभी इस बॉक्स को सिलेक्ट करके इसको कंट्रोल क्यू बोलना है। कंट्रोल क्यू बोले तो कन्वर्ट टू कर्व हो गया। कन्वर्ट टू कर्व होने के बाद आप क्या करना है, shape tool लेके इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ। अभी ये प्लस बोलता हूँ, प्लस बोले तो इधर ऊपर की तरफ आ गया पॉइंट, यानी ये इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में एक पॉइंट आ गया। अभी हमको अंडू कर लेता हूँ। अभी हमको क्या चाहिए, इस इधर चाहिए पॉइंट, तब इस पॉइंट को सिलेक्ट करके प्लस बोल देना।
तो इधर बीच में पॉइंट आया। अभी और एक एक इधर पॉइंट चाहिए तो और एक बार प्लस कर देना। अभी क्या करता हूँ, ये ऊपर का और ये शिफ्ट पकड़ के इस पॉइंट को, दोनों पॉइंट सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके ये क्या है, स्ट्रेच और स्केल नोड करके जब आप shape tool लेते हो तब इसका प्रॉपर्टीज है ये। सो अभी मैं स्ट्रेच और स्केल नोड में आके इसको क्या है, शिफ्ट पकड़ के ये जो बीच में पॉइंट है नीचे, वो बीच में का पॉइंट लेके ऐसे बाहर की तरफ ड्रैग करता हूँ ऐसे नीचे। तो क्या हुआ, थोड़ा स्ट्रेच हो रहा है वो। स्ट्रेच होने के बाद जो अभी ये बीच में पॉइंट है, इस पॉइंट को लेके ऐसे आप बाहर ले लेना। तो क्या हुआ, अभी एक एरो जैसा लग रहा है। अगर आपको और थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो और थोड़ा ज़्यादा भी आप इसको फिर से सेलेक्ट करके ऐसे लेके ऐसे कर सकते हैं। ओके, अभी इस पे एंड में आके मैं क्या करता हूँ, अभी इधर इसमें कन्वर्ट टू कर्व करना है, control Q, convert to curve करके इस पॉइंट को सेलेक्ट करके प्लस बोलता हूँ, इधर प्लस बोलना है तो इधर आया। तब आपको क्या करना है, इस पॉइंट को सेलेक्ट करके चेंज कर लेना है पॉइंट। पॉइंट को चेंज करके आप क्या है फिर से प्लस बोल दो तो इधर आ गया। इसको कंट्रोल के साथ ऐसे ड्रैग कर दो सिर्फ ऐसे। अभी आप क्या है इसमें कुछ डाटा आप डाल के इसको यूज़ कर सकते हैं। ओके, सो अभी इसमें वैसे बहुत सारे डिज़ाइंस बना सकते हैं इसमें पर्सपेक्टिव में। अभी और एक एक दिखाता हूँ मैं आपको। एक स्ट्रिप लिया, एक स्ट्रिप लेके इसको क्या करता हूँ अभी इस तरफ थोड़ा बड़ा करके ऐसे एक जरा थोड़ा छोटा करके इसको स्क्यू कर लेता हूँ इधर। ओके, और एक एक अभी इसको क्या है, अभी कंट्रोल के साथ ये जो लेफ्ट पॉइंट है इसको कंट्रोल के साथ ऐसे पकड़ के राइट क्लिक कर लेना, इसको इसको आर बोलता हूँ। सो अभी इन सबको सेलेक्ट करके इसको एक रेड कलर देता हूँ। सो इन दोनों स्ट्रिप को क्या है ब्लैक कलर दे देता हूँ, इसको पेज डाउन बोलता हूँ। पेज डाउन होने के बाद इसको सब सेलेक्ट करके कंट्रोल के साथ नीचे लेके आओ, लेके आके ऐसे थोड़ा गैप रख के, थोड़ा गैप रखता हूँ, रख के इसको राइट क्लिक कर देना। कंट्रोल आर बोलेंगे तो रिपीट हो जाता है, जैसे अभी रिपीट हो गया। ओके, सो रिपीट होने के बाद आपको क्या करना है, इधर एक स्ट्रिप लेता हूँ ऐसे, ऐसे थोड़ा बड़ा स्ट्रिप लेता हूँ ऐसे। सो स्ट्रिप लेके इसको आप क्या करो, इस कॉर्नर को shape tool लेके इस पॉइंट को सिलेक्ट क्लिक करना है, शिफ्ट पकड़ के इसको क्लिक करना है, क्लिक करके ड्रैग करो, यानी सिर्फ दो पॉइंट आपको क्या है कर्व हो जाएगा। सो इसको क्या है एक कलर देता हूँ अभी, कलर दे के इसको इधर रखता हूँ, तो थोड़ा छोटा कर लो आप, थोड़ा छोटा करके ऐसे रखता हूँ अभी। ओके, सो अभी इसको इधर आप क्या है कौन सा भी डिटेल्स आप दे सकते हो, इधर जो भी आपको इसमें पीछे देना है आप मैटर दे सकते हो इधर। हाँ, अभी इसको क्या है, इसको शिफ्ट पेज डाउन बोल दो तो नीचे गया। अभी इन सबको सिलेक्ट करो, इन सब स्ट्रिप को इस तरफ का सिलेक्ट किया, शिफ्ट पकड़ के इसको भी सिलेक्ट करो, यानी दोनों तरफ का जो छोटे स्ट्रिप्स है वो सब सिलेक्ट हो गए, तो इसको पेज डाउन कर देना, शिफ्ट पेज डाउन। ऐसे आप क्या है इधर कुछ नाम वगैरह कुछ ये देना है तो ऐसे डिटेलिंग आप कर सकते हो करके इसका डिफ्रेंशिएट करने के लिए बहुत अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं आप। ओके, आप लोगों को ये जो बताया मैं ये समझ में आया होगा। सो अगर आपको ऐसा कुछ इसके बारे में आ, कुछ पूछना है आ, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।